Hey guys, welcome back to the box office plus तो इस वीडियो में हम कबर करेंगे 2030 के मई में आने वाली web series और movies को वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि ये web series और movies कहां release होगी किस language में release होगी और उनकी confirm release date क्या है साथ में का थोड़ा सा plot भी में बताऊँगा ताकि आप इन movies और web series के बारे में जान सकें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं नमबर वन दाहार web series दाहार के दो मिनट 33 सेकंड के ट्रेलर की शुरुवात में दिखाया जाता है कि एक भाई अपनी बहन के लापता होने का केस दर्ज कराने के लिए थामे में आता है वो अपनी बहन का नाम कृष्णा बताता है जिसकी उमर 28 साल है वो पिछले 6 महिनों से गायप है अब सब इस्पेक्टर अंचली भाटी को इस केस की जिम्मेदारी सोपी जाती है इसकी परताल के दोरान उने पता चलता है कि बड़ी संक्या में महिलाय और लड़किया गायप हो रही है सभी एक तरह से गायप होने के कुछ दुनों बाद मृतक पाई जाती है इस तरह एक या दो नहीं पूरी 27 लड़किया शेहर से गायप हो चुकी है अंचली को इतना सबज में आ जाता है कि ये हर केस के पीछे एक पैटन है ये किसी साधरर इंसान का काम नहीं जो भी ऐसा कर रहा है वो किसी राक्षत से कम नहीं सोहम्त शाहा और गुल्शन देवया ने भी पुलिस कर्मियों का रूल प्ले किया इस वेब स्रीज में ये वेब स्रीज 12 मई को एमेज़न प्राइम वीडियो पर रिलीज हो रही है सर इस छोरी का केस और क्रिसना का केस डिटो एक जैसा लग रहा है अब ये सब कैसे पूरा होता है ये आप इसका सीजन टू दे की जान पाएंगे हो गया ना वही जिसका मुझे तर था नमबर थी कठल OTT प्लैट्फॉर्म नेटफलिक्स एक बार फिर दिलस्थ कहानी लेकर हाजिर है इस बार किसी इनसान के लापता होने की कहानी नहीं बलकि कठल के गायप होने की परताल होती है जी हाँ नेटफलिक्स नई फिल्म कठल दस्तक देने बाली है फिल्म में लीड रोल में है सान्या मलोत राज जो पुलिस ऑफिस्सर की भूमिका में नजार आ रही है कठल की कहानी साल 2014 में गटित हुई मामले से प्रिवित लगती है साल 2014 में ठीक एसे ही जेडियू सासत के बगीचे से दो कठल कायब हुए थे तब उन्होंने मामला दर्श कराया था चोड को पकड़ने के लिए बकायता एक टीम भी गठित की गई थी ये मूवी नेटफलिक्स पर 19 में को रिलीज हो रही है नमबर फूर आई बी सेवन वन आई बी सेवन वन एक अपकमीं एक्शन थ्रिलर ड्रामा फिल्म है जिसका डायेक्शन नेशनल अवर्ड विनर डारेक्टर संकल प्रेड़ी ने किया है इस फिल्म में विद्यू जामपाल अपने निर्थेशन करियर की शिरुवात करने जा रहे है बता दे फिल्म में विद्यूत अनुपम खेर विशाल जिफतार लीड रोल में है आई बी सेवन वन एक डेश बस्ती पून जासूस थ्रिलर सच्ची कट्वपर आतारित एक अनकही कहानी है जहां आई बी एजेंट देव जामवाल यानि विद्यू जामपन देश को बचाने के लिए एक टॉप सिक्रेट मिशन पर है बता देई एक फिल्म तीन देशों तीस एजेंट दस दिनों के एक टॉप सिक्रेट मिशन पर आता रही थे यह मूबी केटर्स में 12 मैं को रिलीज होगी सब्सक्राइब करने वाली राजनिती शक्षित की हत्या के प्रयास के बाग कई जिंदगिया आपस में टकराती है शांत दिखने वाली जील में फेका गया एक पत्तर लेहरों की एक सिरीज को बर्त देता है जो सभी पो प्रावबित कर सकता है और कई लोगों को चोट भी पोजा सकता है सिटी ओफ ड्रेम्स गायकवार परिबार के भीतर के जगड़ी की कहानी है जो एक दुरूबी करण करने वाले राजनिति व्यक्ति के प्रयास के बाद फूट पड़ता है ये वैब्सरी जल्दी डिजनी प्रावफ अफटार पर रेलीज होने वाली है I hope आप में हमारी बताई गई मूविज और वैब्सरी की लिस्ट को इंजोई किया होगा आपको इन मेंसे किसका इंतिजार है कमेंट बोस में कमेंट करके बता है और यार हमेशे की तरहे क्वालिटी कंटेन बहुत जादा है और सभी को इसी लाइब में celebrate करने के लिए आप हमारे इस चैनल Box Office Plus को सब्सक्राइब करके बेल आएका ज़रूर दबा दीजिए सभी Hollywood और Bollywood, Movies और वैब्सरीज के interesting facts जानने के लिए आप हमारे Box Office के Instagram और Facebook के पेज को फोल्डो कर लें कुछ भी random देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं थेंक्यू सो मच लव यू टेक केर बाबाई